अएग मैं बनाने जार्य ही मस्रूम की सबजी। तो देखे मेर्ण करलें। देखिए सबार्च मैं करलें। मस्रूम हे धनियfeit сыब फ्याज। मुश्रूम को पहले में काट कर। पानी मैं उबाल लूँगी। इसको छल्दी नम्क तानगर मैं ऊबालूँगी। में पांच मिनट के लिए मसरूम को उबाल लूँगी इसमें मैंना हल्दी और नमक डाल रखा है जिसे इसका इसमेल भी निकल जाता है थोड़ा मसरूम उबल गया है एकदम अब इसको मैं छान लोगी गैस बन करके अब मैं इसको फ्राई करूंगी मसाला के साथ पैन गरम हो गया है इसमें मैं थोड़ी सी तेल लार लूँगी क्योंकि मसरूम मेरा 200 ग्राम ही है ज्यादा तेल मसरूम में अच्छा भी नहीं लगता है थोड़ी सी घी जाएगा इसमें और तड़का के लिए इसमें मैं जीरा ले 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 हूँ दो लाल मेरी तोड़कर और दो तेश पत्ता गरम मसाला में एक हरी इलाइची दो लाउं छोटा सा दाल चीनी कर टुकड़ा दो जावीतरी थोड़ी सी सह जीरा और एक काली वाली इलाइची एक आधा इलाइची है क्योंकि गरम मस्राला भी मस्रूम में ज्यादा नहीं परदास होता है इसको मैं भी दाल दूंगी तड़के में तड़का चटप गया है मेरा इस हरी में रिख दाल दूंगी दो त्याज मैंने तुक्रों में कात बख़्ा है प्राइक कर लूँगी आज करीब भून चुका है इसे ज्यादा लाल नहीं करना है इसमें में डाल दूंगी मसरूम इसको भी जो मिनट करीब उंक्राइए करेंगे त्याज थे पाट कर देंगे और गैस कम कर देंगे कर दिए। कर दोम कर दोघए। करेब बή automation ? कर दोरी आजा है कर sick प्याज के साथ प्याज के साथ फ्राइ करने में इसका फ्लेवर आ जाता है जहाए हुटत अच्छा प्याज ने से do as coliren other अब में इसमें डालूँगी थोड़ी हल Beim हाख़ राष्थ च्छोटा वगले से एक बैक। थोड़ी से हें लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच मिक्स मेरा सब मसाला जो मैं खुद बना कर रखते हूं धनिया जीरा काली मिर्च सब को इसमें डालेगे हम एक चम्मच अद्रक लंसुन का पेश्ट थोड़ा सा पानी डाल कर हम सुखे मसालो को दिला सब होंगे अच्छी तरह चुन जाएंगे मसाले में तो ऐसे जल जाते हैं मसाले मादिया माच पर ही बिने तेज आग से जल जाते हैं ध़क देखे हैं थोड़ी जेर के लिए अब मैं इसमें डालेंगी मतर मतर को मैं बॉइल करके रखे हूं ताकि असानी शेपा की जाए एक छोटा कटोरी है मतर इसमें ताकि ने डालेंगी तामातर तामातर जलने के लिए मैं कोई जटनक के रखेंगी तामातर जलने के लिए मताले भून चुके हैं मेरे अब इसमें जाएगा थोड़ा सा नमप नमप काफटने स्वाद के इंचा टाल सकते हैं अबस्यमे डाहिए थोड़ी से मलाई आप इस्पून के करीब कसूरें कोरी मेठी है, धनिया पत्ता, सबजी मेरी भून चुकी है पूरी एकदाम से, अब मेश में थोई से पानी टाल गूंगी, करी पांच मिनट लगेगा सबजी को पकने में, सबजी बिलकुल पक्कर तयार हो गया है, आप इसे किसी भी जीज के साथ खा सकते हैं, रोटी, पूरी, पराठा, नाम, सब के साथ ये सबजी अच्छा लगता है, देखिए मैं इस को प्लेट में निकालते हूँ, कितना यम्मी हुआ है, अगर मेरी रेशिपी आपको पसंद आए, तो प्लेज इसे like, share और comment जरूर करें, अच्छे-अच्छे comment करते रहें ताकि मैं अच्छे-अच्छे और ये ईसी भी बनाकर आपके तो प्लेज आपको प्लेट मेना, ज़्वारा कुलिए अच्छे और यैसी भी बनाकर आपके निकालते हैं, झाल झाल